अगर दोस्तों आपका यूट्यूब चैनल अभी तक ग्रो नहीं हो पाया है, इस वीडियो को अगर छोड़ के जाओगे तो ज़िंदगी में कभी भी ग्रो नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपके दिमाग में यही रहता है कि मुझे टैग्स आता है, मुझे डिस्क्रिप्शन आता है, मुझे एसईओ आता है, मुझे थंबनेल बनाना भी आता है और मेरा यूट्यूब चैनल तो मैं जल्दी से जल्दी ग्रो हो जाएगा, मैं खुद ग्रो कर लूँगा। और उसके बाद जब आप काम करते हो ना 8 महीने, 10 महीने या फिर 1 साल या 2 साल, और आपकी हालत जो की तो रहती है, आपको सब कुछ आता है फिर भी आपका यूट्यूब चैनल ग्रो नहीं हो पाता। बट इस वीडियो में मैं आपको 7 ऐसे पॉइंट बताने वाला हूं, अगर आप वो अपने वीडियो में कर दोगे तो कोई भी बंदा, चाहे छोटे हो आप बड़े हो, किसी में कम दिमाग है या किसी को इंग्लिश आती है या नहीं आती है, तब भी आप अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं। अगर आप सच में अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो करना चाहते हैं, आप भी पॉपुलर होना चाहते हैं, आप भी यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हैं, तभी ये वीडियो देखना। अगर नहीं चाहते तो 1 मिनट में कल्टी मारो और यहां से निकल जाओ। जो बंदा सीरियस है, जो बंदा चाहता है कि मैं अपना नाम कमाऊंगा, वही वीडियो लास्ट तक देंगे। बट उससे पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि आज सच बताना और सही बताना कि आपके चैनल पे 24 घंटे में कितने व्यूज आते हैं एक वीडियो में। अगर आप सही से कमेंट करोगे तो मैं आपके कमेंट को रीड करूंगा। अगर मुझे लगेगा कि बंदे ने अच्छा कमेंट किया है और ये जेन्युइन है तो मैं उसके चैनल को रिव्यू करूंगा, चेक करूंगा क्या प्रॉब्लम है, फिर आपके चैनल पे कमेंट भी जाके करूंगा। इसी वजह से आज की इस वीडियो पे लाइक टारगेट है 1000, वो तो आपको करना है, साथ में आपको कमेंट भी करना है। अगर दोस्तों आज की वीडियो में आपने 7 पॉइंट जरूर से समझ लिए तो आज से ही आपका यूट्यूब चैनल ग्रो होना लग जाएगा। टेंशन ना लो, यूट्यूब चैनल तो आपका ग्रो होगा। बट आगे बढ़ने से पहले Technical israr यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, क्योंकि आपको पता है कि हम वीडियो क्वालिटी के साथ विश्वास भी देते हैं। बात करते हैं नंबर 1 पॉइंट की, जो यूट्यूबर अपने यूट्यूब चैनल के लिए सब्सक्राइबर और व्यूज खरीदेगा तो ऐसे में उसका चैनल डेड हो सकता है और उसके चैनल की रीच अचानक गिर सकती है। क्योंकि दोस्तों यूट्यूब की एल्गोरिदम 2023 में काफी स्मार्ट हो चुकी है। अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पे कहीं से भी फेक वेबसाइट से या फेक एप्लीकेशन से व्यूज बढ़ाएंगे तो आगे चल के आप ही को दिक्कत आएगी। अगर आप गूगल एड से अपने व्यूज को बढ़ाते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। बट हाँ, अगर आप किसी वेबसाइट से या फेक या आर्टिफिशियल तरीके से अपने यूट्यूब चैनल पे व्यूज लेके आओगे तो कुछ दिनों के बाद में आपके चैनल की रीच डाउन हो जाती है, क्योंकि आपके जो चैनल की रीच है वो आर्टिफिशियल है और जब और गिर जाती है तो उसको उठाने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। तो आज ये आपको कसम खा लेनी है कि मैं अपने यूट्यूब चैनल पर नहीं तो कोई सब्सक्राइबर और नहीं कोई व्यूज़ गेन करूंगा, वो भी फेक वेबसाइट से। ये आपको बिल्कुल हटा देनी है। अगर किसी यूट्यूबर ने अपने यूट्यूब चैनल पे ये मिस्टेक की हुई है तो ये पॉइंट मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा कि उसको क्या करना है। बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, और ये पॉइंट आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बात मुझे पूरे एक साल के बाद समझ में आई थी, वो है दोस्तों ऑडियो। दोस्तों अगर आपके पास अच्छा कैमरा नहीं है, अच्छा यहाँ पे फ़ोन नहीं है, आप अच्छे से शूट नहीं कर पा रहे हैं, बट अच्छे से आपको वॉइस रिकॉर्ड करना पड़ेगा। अगर वॉइस रिकॉर्ड आप अच्छे से नहीं करोगे तो आगे चल के आपकी जो ऑडियंस, जो ऑडियो है वो हर एक यूट्यूबर को या हर एक व्यूअर को बेकार लगेगी और वो आपके चैनल पे नहीं आएगा। यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपकी फेस जो है अच्छा नहीं है, आप काले हो, गोरे हो, सांवले हो, या फिर आपका कैमरा अच्छा नहीं है, वो एक बात के एक बार के लिए चल जाएगा, बट वॉइस नहीं चलेगी, क्योंकि आप जो समझा रहे हैं वो दूसरे को अच्छे से समझ आनी चाहिए, वॉइस बहुत क्लियर होनी चाहिए। और फिर मैंने अपने यूट्यूब चैनल के लिए एक बोया का M1 mic लिया, ये आप देख सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। और ये वीडियो भी आज बोया का M1 mic से ही शूट कर रहा हूं, तो जल्दी से जल्दी इसको आपको लेना है। साथ ही साथ आपको वीडियो एडिटिंग स्किल्स भी सीखनी है। कई बार आपको जूम करना पड़ता है, कई बार आपको जूम इन करना पड़ता है और कई बार आपको इफेक्ट डालने पड़ते हैं। जितना अच्छा आप क्रिएटिविटी के साथ वीडियो एडिटिंग करोगे उतने अच्छे से लोग बाग आपके वीडियो के साथ इंप्रेशन जो है अच्छा जाएगा और आपकी वैल्यू भी बढ़ेगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आपको ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए एक बोया का M1 mic और दूसरा एडिटिंग पे आपको बहुत ध्यान देना है। बट कई सारे बंदों को यही नहीं पता होता है कि हम वीडियो एडिटिंग किस टूल से करें, तो आप काइन मास्टर से यूज कर सकते हैं। कई सारे क्रैक वर्जन होते हैं, अगर आप क्रैक वर्जन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कमेंट करिए और मैं अपने Telegram Channel में जाके उसको पब्लिश कर दूंगा, आप वहां से उसको ले सकते हैं और अपने यूट्यूब चैनल के लिए वीडियो को एडिट कर सकते हैं। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की, यह है थंबनेल के लिए। थंबनेल हर कोई बंदा बनाते हैं, बट उसमें तीन मिस्टेक आपको कभी नहीं करनी चाहिए। अगर आप तीन मिस्टेक करोगे तो डेफिनेटली आपके वीडियो की जो रीच है वो डाउन चले जाएगी और क्लिक थ्रू रेट भी बहुत डाउन चला जाएगा और इससे क्या होगा कि आपको बहुत टाइम लग जाएगा अपने चैनल को उठाने में। याद रखिए, अगर किसी का भी यूट्यूब चैनल आगे जाता है तो उसका कहीं ना कहीं थंबनेल होता है, कहीं ना कहीं उसके फॉन्ट होता है। तो यहाँ पे मैं आपको तीन चीज़ बता रहा हूँ जो आपको इंप्रूव करनी है, वह है फॉन्ट। नंबर वन फॉन्ट होता है। थंबनेल पे जो आप लिख रहे हो वो फॉन्ट पुराने ज़माने के नहीं होना चाहिए। 2017, 16, 15 या 18 या 19, आज 2023 आ चुका है। अब फॉन्ट का जो सिस्टम है वो यहाँ पे चेंज हो चुका है, आपको बहुत अच्छे से फॉन्ट आपको फाइंड करने हैं। नंबर दो बात है कलर ग्रेडिंग। इसका मतलब ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि किस कलर के ऊपर क्या कलर लिखा जाता है और कैसे आपको फॉन्ट बनाने पड़ेंगे, किस तरह से आपको थंबनेल बनाना पड़ेगा। इसके लिए मैंने प्रॉपर वीडियो बनाई है कि कलर ग्रेडिंग के ऊपर किस कलर के ऊपर क्या कलर लिखा जाता है। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जल्दी से जाइए चेक करिए और आराम से आज ही आपको पता चल जाएगा कि अजीब अजीब आप कलर नहीं लिखोगे, कि कई बार आप कलर ऐसे लिख देते हो कि आपको फॉन्ट दिखते भी नहीं है, आपने क्या लिखा है वो भी हाइड हो जाते हैं। तो ये सब मिस्टेक आपको दूर करनी पड़ेगी। और तीसरी जो मिस्टेक है वो है थंबनेल पे हद से ज़्यादा लिख देना, मतलब सारी चीज़ लिख देना, मतलब ऐसे कर दोगे उसको कबाड़ा बना दोगे, ऐसा नहीं करना। आपके इससे जो इंप्रेशन है वो काफ़ी गलत हो जाते हैं। ऐसे में आपको क्या करना है, कम से कम और बहुत लिमिटेड कीवर्ड लिखने हैं अपने थंबनेल के ऊपर। उससे क्या होगा कि आपकी ऑडियंस उत्साहित रहेगी कि हाँ यार वीडियो के अंदर क्या होगा। तो ये सब मिस्टेक आपको दूर करनी है। अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में, ये है कीवर्ड research और अपने इस कीवर्ड को आपको टाइटल में डालना है। हम बात कर रहे हैं एसईओ की। दोस्तों अगर आप एसईओ के बारे में नहीं जानते तो एसईओ का मतलब होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। ये आपके यूट्यूब के टाइटल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि दोस्तों जब तक आपकी जो वीडियो है वो दूसरे को बताई जाएगी जब तक आप उस पर टाइटल नहीं लिखोगे। मान लिया जाए कोई भी वीडियो आप पब्लिश कर रहे हो तो उसके टाइटल से ही लोग बाग जानेंगे। तो जो बंदा अपने कीवर्ड research के माध्यम से ऐसे कीवर्ड अपने टाइटल में डालेगा जो रैंकिंग है, जो इस टाइम बहुत ज़्यादा सर्चिंग है, तो उससे क्या होगा कि आपकी रैंकिंग बढ़ेगी और आपके टाइटल के बेस पे भी आ, मतलब बंदे देखेंगे, व्यूअर देखेंगे। अगर वो टाइटल आपने कुछ ऐसा लिख दिया जिससे कि लोग बाग इंप्रेस हो गए, तो जो टाइटल में आप लिख रहे हो वो सेम टू सेम आप थंबनेल में लिखने की कोशिश करो। यानी कि जब भी आप टाइटल लिखो बहुत सोच समझ के, एसईओ के साथ, यूज़र के यूज़र फ्रेंडली के साथ, मतलब ऐसा टाइटल जो देखते ही लोगों को पसंद आ जाए, ये आपको काम करना पड़ेगा। इसी को बोलते हैं कि एसईओ बेसिस आपको टाइटल लिखने चाहिए। ये टाइटल आपके इंग्लिश में भी हो सकते हैं, हिंदी में भी हो सकते हैं, उर्दू में हो सकते हैं। जिस टॉपिक पे आप जिस लैंग्वेज में वीडियो बनाते हैं उसके हिसाब से आप अपना टाइटल डाल सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे पांचवें पॉइंट की। ये पॉइंट है डिस्क्रिप्शन। दोस्तों यहाँ पे काफी सारे यूट्यूबर हर कोई डिस्क्रिप्शन लिखता है, अलग अलग तरह के डिस्क्रिप्शन लिखता है। कोई कैसे लिखता है, कोई कीवर्ड लगाता है, कोई टैग्स लगाता है डिस्क्रिप्शन में, मतलब अंधाधुन लगाते हैं। जो एक बेस्ट प्रैक्टिस है, ये आप स्क्रीनशॉट देख सकते हो। इस तरह से आप अगर आप अपने डिस्क्रिप्शन को लिखोगे तो ऐसे में क्या होगा कि यूट्यूब अगर आपको पकड़ भी ले तो आगे चल के आपको कोई दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि इससे क्या है कि आपकी जो रैंकिंग सिस्टम है वो खराब नहीं होती है और नहीं ये स्पैमिंग होती है। अगर आप ज़्यादा स्पैम करते हो तो एक दो वीडियो तो आपको वायरल हो जाती है, बट आगे चल के आपकी जो वीडियो है वो रुक जाती है। तो ऐसे में क्या करना है, आपको ज़्यादा स्पैम नहीं करना, बहुत सिंपल सा और अच्छा सा आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है डिस्क्लेमर के साथ। मैं एक दो दिन में वैसे बनाने वाला हूं कि सही तरह से डिस्क्रिप्शन कैसे लिखा जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं वहां पे सिक्स पॉइंट की, ये है टैग्स। टैग्स तो हर कोई लिखता है, सही से लिख लेता है, कैसे भी लिख लेता है, बट यहाँ पे मैं आपको एक वेबसाइट का नाम बताऊंगा जिसका नाम है रैपिड टैग्स डॉट I ओ, ठीक है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसकी मदद से अपने टैग्स को आप वहां पे लिखोगे, कीवर्ड्स को वहां पे सर्च करोगे, आपको कुछ रैंकिंग टैग्स दिए जाएंगे, वो टैग्स आप कॉपी करके आप अपने यूट्यूब की वीडियो के डिस्क्रिप्शन ओ सॉरी टैग्स में डाल सकते हैं। अगर आप ऐसा करोगे तो कुछ दिनों तक आप ऐसे ही करना, बट याद रखना जो कीवर्ड आप टाइटल में डाल रहे हो वही कीवर्ड यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद ही आपकी जो वीडियो है वो रैंकिंग सिस्टम में आ जाएगी और आपकी वीडियो 24 घंटे में यूट्यूब के एल्गोरिदम में तीसरे चौथे पांचवें नंबर पर रहती है। अगर आपकी वीडियो ने परफॉर्म अच्छा किया तो ऐसे में क्या होगा, आपकी वीडियो वहीं पे रुक जाएगी और आपका यूट्यूब सर्च से आपकी व्यूज आना स्टार्ट हो जाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे सेवन पॉइंट के बारे में। ये मेरा फेवरेट पॉइंट है और मैं इस पे काफी बिलीव करता हूं, वह है कंसिस्टेंसी। अगर आप कंसिस्टेंसी मेंटेन रखोगे तो आपको चैनल की जो रैंकिंग है और आपके चैनल की जो इंप्रेशन है वो वहां पे एक साथ रहेंगे या फिर वो बढ़ते चले जाएंगे। मान लिया जाए आप एक महीने से अच्छा सा काम कर रहे हो, बट आपने अगले एक महीना गैप कर लिया, तो ऐसे में क्या होगा, जो आपके चैनल के इंप्रेशन है वो डाउन चले जाते हैं। मैं भी कई बार ये मिस्टेक करता हूँ और मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि हाँ यार, अगर मैं डेली वीडियोस अपलोड करूँगा तो मेरा इंप्रेशन या तो इक्वल रहेगा या ऊपर चला जाएगा। अगर ऊपर जाता है तो आपके व्यूज़ बढ़ना स्टार्ट हो जाते हैं। अगर आप वीडियो में गैप करना स्टार्ट कर देते हो एक महीना, डेढ़ महीना, दस दिन, पंद्रह दिन, तो आपका इंप्रेशन डाउन होने लगता है और आपके चैनल की रीच डाउन हो जाती है। यानी कि जब आप वीडियो को पब्लिश करते हो तो आपकी इंप्रेशन जाती ही नहीं है, काफ़ी कोशिश करने के बाद भी नहीं जाती और आपके चैनल पे जो व्यूज़ है वो या तो कम हो जाता है या वो बहुत ज़्यादा डेड हो जाता है आपका चैनल। तो आप जब भी आप यूट्यूब पे काम करो तो कंसिस्टेंसी के साथ काम करो, ज़्यादा से ज़्यादा आप गैप कर सकते हो एक दिन का, दो दिन का या तीन दिन का, पर ऐसा ना करो कि आपको बहुत ज़्यादा गैप हो गया, क्योंकि इससे आपके चैनल की हालात पतली और ख़राब हो सकती है। लास्ट में मैं आपको बोलना चाहूँगा कि मैं जो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बोला था, जिस बंदे ने अपने चैनल पर सब्सक्राइबर और व्यूज़ खरीद लिया है उनके लिए मैं यहाँ से सजेस्ट करना चाहूँगा, जो चीज़ हो चुकी है हो चुकी है। अब आपको अपने यूट्यूब चैनल पे पहली बात यह है कि आगे से ऐसा नहीं करना, ना ही व्यूज़ आपको बाय करना है, ना ही आपको सब्सक्राइबर बाय करने हैं। अब आप ये समझ लीजिए कि आपके चैनल पे अब जीरो सब्सक्राइबर है और जीरो व्यूज़ है। अब मुझे दोबारा से अपने यूट्यूब चैनल को स्टार्ट करना है, तो अब आपको कंटिन्यूसली मेहनत करनी है, कंसिस्टेंसी बना के आप एक से दो महीने अपने यूट्यूब चैनल पे दबा के वीडियोस अपलोड करें और अगर कोई भी वीडियो वायरल हो गई तो आपके जो नए सब्सक्राइबर है वो आपके लिए बिल्कुल पिलर की तरह काम करेंगे। तो इसी तरह से अब आपको जो हो चुका है हो चुका है, और जो वीडियो एक वायरल भी हो गई तो आपका इंप्रेशन बढ़ेगा, व्यूज़ बढ़ेंगे और आपके जो सब्सक्राइबर है वो एक्टिव मिलेंगे। और जब आप नई वीडियोज़ अपलोड करोगे उसके बाद तो वो व्यूअर, वो सब्सक्राइबर आपके यूट्यूब के एल्गोरिदम में दिखाएंगे और ब्राउज फीचर में भी दिखाएंगे, सजेशन में भी दिखाएंगे, और जो सब्सक्राइबर किया होगा, जिसने सब्सक्राइब किया होगा उसको नोटिफिकेशन भी जाएगा और रिकमेंडेशन भी जाएगा। तो ये चीज़ आपको, मतलब आपको जीरो से स्टार्ट करना है, अपने मन में ये सोचना है कि मेरे चैनल पे जीरो सब्सक्राइबर है, जीरो व्यूज़ है, बट मैं काम करूंगा, ऐसे आपको काम करना है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट लगी होगी। अगर वाकई में ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को अपने टेलीग्राम में, अपने व्हाट्सअप ग्रुप में या फिर फेसबुक पे आप घुमाइए, शेयर करिए दबा के। दोस्तों मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद।